ओम शांति। आज दिनांक 26 नवंबर 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम रूहानी यात्रा पर हो। तुम्हें वापिस इस मृत्यु लोक में नहीं आना है। तुम्हारा उद्देश्य है मनुष्य से देवता बनना और बनाना। मीठे बच्चे, तुम रूहानी यात्रा पर हो, तुम्हें वापिस इस मृत्यु लोक में नहीं आना है। तुम्हारा उद्देश्य है मनुष्य से देवता बनना और बनाना। अर्थात रूहानी बाप, निराकारी पिता परमात्मा संगम युग पर ब्रह्मा तन का आधार लेते, हम बच्चों को सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज देते, कर्म अकर्म विकर्म की गुह्य गति समझाते। बाबा कहते, योगी बनो, पवित्र बनो, स्वदर्शन चक्रधारी बनो, स्वदर्शन चक्र चलाकर अपने अंदर की कमी कमजोरियों को मिटा दो, क्योंकि यह तुम्हारा अंतिम मर्जीवा जन्म है। मैं ब्रह्मा तन का आधार लेकर तुम बच्चों को एडॉप्ट करता हूं और तुम्हें रूहानी यात्रा सिखाता हूं। अब तुम बच्चों को एक पिता परमात्मा को याद करना है, अपने घर शांति धाम की याद में रहना है और जहां जाना है सुख धाम उसे याद करना है। बाबा कहते मन मना भव, यही है रूहानी यात्रा। तो बाबा हम बच्चों को उद्देश्य देते नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनने का। तो बाबा कहते जो मैं ज्ञान सुनाता हूं उन ज्ञान रत्नों को धारण करो, सोलह कला संपूर्ण सर्वगुण संपन्न बनो। अब तुम्हें वापस घर जाना है, घर से फिर आना है सदगति में, अर्थात सतयुग में। सतयुग में तुम देवी देवता होते हो, वहां तुम सोलह कला संपूर्ण सर्वगुण संपन्न होते हो, जो यहां संगम पर ही बाबा तुम्हें आकर बनाते हैं। तो अब रूहानी यात्रा पर रहना है, सबको बाप का परिचय देना है। वापिस हम इस मृत्यु लोक में ना आए, इसका पुरुषार्थ करना है। नर से नारायण बनने के लिए बाबा की श्रीमत पर चलना है। इसीलिए बाबा कहते हैं वह है ज्ञान सागर, शुरू से लेकर अंत तक का ज्ञान लेना है, पढ़ना है। वह पढ़ाई पंद्रह बीस वर्ष चलती है। यह बड़ा भारी इम्तिहान है। इसका उद्देश्य है मनुष्य से देवता बनना।
जो भी सिर पर पाप है उनको जलाना, इसके लिए बाबा ने हमें रूहानी यात्रा सिखलाई है। यहां से वापस इस मृत्यु लोक में नहीं आना है। जिस्मानी यात्रा तो जन्म जन्मांतर बाबा करते, बाबा कहते बहुत करते आए हो। अब तुम बच्चों को रूहानी यात्रा करना है। तुमने आदि मध्य अंत को जान लिया। बड़ी भारी समझने की बातें हैं, बाबा कहते अब घर जाना है। प्रश्न किया बाबा ने, सोलह कला संपूर्ण बनने वालों की निशानियां क्या होंगी? सोलह कला संपूर्ण बनने वालों की निशानी क्या होगी? उत्तर में बाबा कहते, वह अपनी झोली ज्ञान रत्नों से अच्छी तरह भरकर दूसरों को की भी भरेंगे। ज्ञान रत्नों का दान कर अपना मर्तबा ऊंच बनाएंगे। बाबा जो ज्ञान रत्नों से हमें सजाते, तो बाबा सदा कहते एक कान से सुनकर दूसरे से निकालना नहीं है। यह उन सत्संगों में होता है। यहाँ तो बाबा आकर तुम बच्चों को नर से नारायण बनाते। तो नारायण की महिमा है सोलह कला संपूर्ण, सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम अहिंसक। तो ऐसे ही ऊंच बनने के लिए बाबा हमें ऊंच श्रीमत देते। बाबा की श्रीमत पर चलना, ज्ञान रत्नों का धारण करना, यही बाबा कहते तुम बच्चों का मर्तबा ऊंच बनाएगा। दूसरी पॉइंट बाबा समझाते, वह पक्के महावीर होंगे, उन्हें माया जरा भी हिला नहीं सकती। वह अखंड अचल शुरू से अंत तक चलते रहेंगे। बाबा समझाते कितने ब्राह्मण ब्राह्मणियां हैं, कितने सेंटर्स हैं, वृद्धि को पाते जाएंगे। शिव बाबा का सिजरा अविनाशी है, वह तो साकार सिजरा बनाता है। बाबा कहते ड्रामा अनुसार शूद्र से ब्राह्मण बनना ही है, तुम नहीं बनो यह नहीं हो सकता। ड्रामा अनुसार इतने बनने हैं जितने पहले बने थे। वही सतयुग में देवी देवता बनते हैं। झाड़ वृद्धि को पाता रहता है। बाबा कहते कितने तो झड़ जाते हैं, कोई ऐसे पक्के महावीर बनते जो माया उनको हिला भी ना सके। वह अखंड अचल रहते हैं। अखंड का अर्थ बाबा समझाते जो बच्चे आदि से चलते आते हैं और अंत तक अचल अडोल रहते हैं। महावीर भी तुम बच्चों को कहा जाता है। अचल स्थिर बनना है। ऐसा कोई कह ना सके कि हम सोलह कला संपूर्ण बन गए हैं, नहीं, पर बनना जरूर है। बाबा कहते कलाएं संपूर्ण बनने की निशानियां क्या हैं?
जो अच्छी रीति अपनी झोली भरकर औरों की भरते हैं। ड्रामा अनुसार कल्प पहले जिसने ज्ञान की धारणा की है, सो अभी भी करेंगे। हम साक्षी होकर देखते हैं, पुरुषार्थ ज़रूर करना पड़े। पुरुषार्थ बिगर बाबा कहते प्रारब्ध मिल ना सके। दूसरा प्रश्न बाबा बोले, पापों से मुक्त हो पुण्य आत्मा बनने की युक्ति क्या है? पापों से मुक्त हो पुण्य आत्मा बनने की युक्ति क्या है? उत्तर में बाबा कहते, इस अंतिम जन्म की कहानी बाप को सुनाकर राय लो, साथ साथ बाप को याद करते ज्ञान रत्नों का दान करते रहो तो पुण्य आत्मा बन जाएँगे। पुण्य आत्मा अर्थात विश्व कल्याणकारी आत्मा, आधारमूर्त आत्मा, पूर्वज आत्मा। बाबा कहते तुम बच्चों का यह अंतिम जन्म है। इस अंतिम जन्म में जो तुम पाप कर्म करते हो, विकर्म करते हो, वह तुम्हारी बुद्धि में है। तो सच्चा सच्चा बाबा को पोतामेल देते रहना है, बाबा को पूरी पूरी कहानी सुनाना है, क्योंकि बाबा है सर्जन। सर्जन को हम बीमारी बताते हैं तो बाबा हमें इलाज बताएँगे। तो एक एक बात बाबा को सच्ची सच्ची सुनानी है। बाबा की याद में रहकर अपने विकर्मों का विनाश करना है। बाबा कहते जो मैं ज्ञान रत्न देता हूं, उन ज्ञान रत्नों को धारण कर औरों को भी दान दो। तो जो दानी आत्माएँ होती हैं, विश्व कल्याणकारी आत्माएँ होती हैं, वे सर्व का कल्याण करती हैं। सभी को समान दृष्टि वृत्ति से देख, सबके प्रति समान स्नेही बन, सबको संपूर्ण बनाने की शुभ भावना, शुभ कामना रखती हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं हर एक को अपनी अपनी जीवन कहानी सुनानी होती है। यह तो जानते हो द्वापर से लेकर तुम पतित बनते हो, अब यह तुम्हारा अंतिम जन्म है, तो जो भी कुछ पाप किए हैं वह सब कुछ जमा होते आए हैं। अब हमको पुण्य जमा करना है। इतने जन्म के पाप कैसे कटें और हम पुण्य आत्मा कैसे बने? तो बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। और ज्ञान रत्नों का दान करना है, जो बहुत दान करेंगे वह ऊंच पद पाएँगे। भारत जैसा दान कोई करता ही नहीं है। अब उनको मिलता कहाँ से है?
बेहद का बाप सबसे बड़ा फिलेंथ्रोपिस्ट है। बाप आकर जियदान देते हैं, झोली भरकर तृप्त कर देते हैं। अपनी झोली कम व जास्ती भरना बाबा कहते वह तो बच्चों के ऊपर है। नंबरवार झोली भरते हैं और नंबरवार दान करते हैं तो नंबरवार पुण्य आत्मा बनते हैं। गीत सुनाया बाबा ने, भोलेनाथ से निराला कोई और नहीं। बाबा कहते हैं, तुम स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो, रावण का सिर काटते हो, रावण दुश्मन पर जीत पाते हो। रावण फॉरेनर है, हमारा राम राज्य था, अब सारी दुनिया ने रावण से हार खाई है। यह है शोक वाटिका, सतयुग अशोक वाटिका है। यहाँ अशोका होटल बाबा कहते नाम रख देते हैं। जब सन्यासियों ने शिव नाम रखा है, शिव और विष्णु की माला मशहूर है। ब्राह्मणों की माला बाबा कहते अभी बन न सके। यह है रुद्रमाला। विष्णु की माला प्रवृत्ति मार्ग की है। मनुष्य कहेंगे इन जैसा पावन बनाओ। एम ऑब्जेक्ट सामने खड़ा है। बाबा कहते तुम अभी श्याम से सुंदर बन रहे हो, पुरानी दुनिया को लात मारते हो। श्री कृष्ण की आत्मा गोरी थी, इसलिए स्वर्ग का गोला उनके हाथ में दे दिया है। कृष्ण नारायण शिव सबको काला बना दिया है। जो शिव परमात्मा रचयिता है उसे भी जानते नहीं। तो बाबा समझाते हैं तुम सब बंदर थे, शिव बाबा ज्ञान डमरू बजाए बंदर से मंदिर लायक बनाते हैं। वह तो समझते हैं लंका में रावण का राज्य था। बाप कहते हैं सारी दुनिया सागर के बीच खड़ी है, इस समय सारी दुनिया में रावण राज्य है। वह हद की बातें सुनाते हैं, बाप तो बेहद का राज समझाते हैं। सारी दुनिया रावण की जंजीरों में फंसी हुई है। सारी दुनिया बाबा कहते विकारों के कारण पतित बन गई है। पतित पुकारते हैं, हे पतित पावन आओ, आकर हमको पावन बनाओ। आत्मा को ही बाबा कहते पावन बनकर वापस घर जाना है, जिसके लिए बाबा आकर हम बच्चों को रूहानी यात्रा सिखाते। और बाबा कहते जो मैं ज्ञान रत्न देता हूं उन्हें धारण कर फिर औरों को दान करो तो ऊंच पद पा सकेंगे, सोलह कला संपूर्ण बन सकेंगे। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा बोले संगम युग पर सदा प्रत्यक्ष व ताजा फल खाने वाले शक्तिशाली व तंदुरुस्त भाव।
वरदान दिया बाबा ने, संगम युग पर सदा प्रत्यक्ष व ताजा फल खाने वाले शक्तिशाली व तंदुरुस्त भव। डिटेल में बाबा समझाते संगम युग की विशेषता है, जो एक का पदम गुणा प्राप्ति होती है और प्रत्यक्ष फल भी मिलता है। अभी अभी सेवा की और अभी अभी खुशी रूपी फल मिला तो जरूर प्रत्यक्ष फल अर्थात ताजा फ्रूट खाने वाले हैं, वह शक्तिशाली और तंदुरुस्त होते हैं। अर्थात बाबा हम बच्चों को इस श्रेष्ठ संगम युग पर एक का पदम गुना प्राप्ति कराते। बाबा हमें कर्म अकर्म विकर्म की गुह्य गति समझाते। तो बाबा कहते तुम अभी श्रेष्ठ कर्म करते हो, ऊंचे ते ऊंचे बाप की श्रीमत पर चलते हो, तो तुम बच्चों को प्रत्यक्ष फल खुशी उमंग उत्साह प्राप्त होता है और भविष्य राजाई प्राप्त होती है। तो बाबा कहते तुम बच्चे शक्तिशाली भी बनते हो और तंदुरुस्त भी बन जाते हो। तुम बच्चे ही विश्व कल्याणकारी शिव पिता परमात्मा के मददगार बनते हो, तुम्हें ही शालिग्राम कहा जाता है। तो तुम अभी सारे विश्व की सेवा करते हो, तो जो बच्चे सेवा करते उन्हें प्रत्यक्ष फल खुशी प्राप्त होती और भविष्य में राजाई प्राप्त होती। तो जो बच्चे बाप से शक्तियां धारण करते और गुण ज्ञान तथा शक्तियों से संपूर्ण संपन्न बनते, वे ही बच्चे बाबा कहते शक्तिशाली व तंदुरुस्त होते हैं। कोई कमजोरी उनके पास आ नहीं सकती। कमजोरी तब आती है जब अलबेले होकर कुंभकर्ण की नींद में सो जाते हैं। अलर्ट रहो तो सर्व शक्तियां साथ रहेंगी और सदा तंदुरुस्त रहेंगे। अर्थात एक बाप की निरंतर याद हो, एक बाप की श्रीमत अनुसार कर्म हो, एक बाप जो ज्ञान रत्न देते हैं उन्हें धारण कर औरों को दान करते रहें, तो बाबा कहते सदा शक्तिशाली और तंदुरुस्त बने रहेंगे। स्लोगन में बाबा बोले, फॉलो एक ब्रह्मा बाप को करो, बाकी सबसे गुण ग्रहण करो। फॉलो एक ब्रह्मा बाप को करो, बाकी सबसे गुण ग्रहण करो। अर्थात किसी की विशेषता देखकर उस पर आकर्षित नहीं होना, उसमें जो गुण है उन्हें उठा लेना है सदा यह स्मृति रखना है कि इसमें जो गुण है वह पिता परमात्मा की देन है। तो गुण धारण करते चलो और ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखते चलो तो पद्मों की कमाई होती रहेगी। ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।